जैस्वामिनाइट स्टूरेंट्स, आज हम सिखेंगे AeroMix, let's time आज हम AeroMix में टोटल 5 स्टेप सिखेंगे और हर स्टेप को मैं आपको एकदम बारिगी से सिखाऊंगा ठीक है तो सबसे पहला step हम सीखेंगे चलिए सबसे पहले आप दोनों हाथ कमर पर रख लीजी और right leg आपका है उसको हम बाहर निकालेंगे और आपकी body थोड़ी सी cross होनी चाहिए ठीक है वैसे ही जब right leg बाहर जाएगा तो right hand को हमें cross left side head के उपर तक रखना है ठीक है और आपका left hand है उसको हमें कमर पर रखना है ठीक है ready step one यह one count हुआ वैसे same हमें opposite side करना है left hand को हमें cross में right side ले जाना है और left leg को बाहर निकालना है और right hand से हमें कमर पर रखना है यह total हमें 8 count 8 count से एक step होता है और उसको हमें 2 बार करना है ठीक है तो अभी हम 2 बार करके दिखाएंगे तो यह हमारा पहला step है लेकिन यह step को हम उपर से लेके नीचे तक हमारे hand को करें इसे पहला step head के ऊपर गया दूसरा कमर के नीचे और तीसरा leg के पास ऐसे हमें पूरे set में करना है इसको ठीक है ready 5 6 7 start 1 2 3 4 5 6 7 8 यहां पर आपका पहला step खतम होता है चलिए बढ़ते हैं आप हम second step की तरफ second step के हमें कमर पर हाथ रखना है और leg same रहेगा पहला step की तरह लेकिन हमें जो right hand है उसको हमें देख ऐसे L shape में बना लेना ठीक है और हमारी यह जो कमर है और उबर के body है जितना turn हो सोगे उतना भी इसमें turn करना है ठीक है same right से then left से opposite opposite check से करेंगे ठीक है 5 6 7 start 1 2 3 4 5 6 7 8 इसमें हमारी body जो उपर की जो body उसको जादा से जादा हमें turn करना है जिससे हमारी जो belly fat है वो कम हो सके चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं तीसरे step के तरफ जैसे ही हमने second step किया same वैसे ही करना है लेकिन हमें second step अब एक हैंड यूज कर रहे थे अब हमें दोनों हैंड को यूज करना है लेक की movement same रहे थी ठीक है let's start one two three four five six seven eight याद रखे इसमें आप अपनी body को जितना जादा move कर सके उतना जादा move करना है चलिए आगे हम बढ़ते हैं चौते step की तरफ अभी आपको लेकिस में joint रखना है ठीक है और पहले हम लेक का step सीख लेते हैं उसके बाद हम hand movement सीखेंगे ठीक है पहले लेक को उठा के रखना है right leg को side में one left two left three right four जैसे हम right leg को उठा के side में रखेंगे आपको hand ऐसे रखना है हाथ को see this यह elbow ना जादा ऊपर होना चीए ना जादा नीचे एकटम shoulder से straight होना चीए ready one two three four five six seven eight जैसे हमने इसको right side किया है वैसे opposite हमको left side करना है left side में सबसे पहले हम लेके left वाला लेके ready वैसे देख लेते हैं one two three four five six seven eight अभी यह दोनो step को हम एक साथ करते हैं ready five six seven step one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight तो आगे बढ़ते हुए हम हमारे last step की तरह पाएंगे fifth step ठीक है उसमें भी same आपके leg join होनी चाहिए और hand movement जो हमारी है वो हमने जो four step में की hand movement same रहेगी सिर्फ हमें थोड़ा थोड़ा turn करना है आए देखते हैं first हमें right side जाना है one two में same fourth step की तरह ही two लेकिन अभी हमें turn करना है turn में हमें left leg का ही वापस use करना है three four में हम right leg को वापस left के साथ joint करेंगे four अभी हमें वापस return जाना है तो हम वापस right leg से start करेंगे five six seven eight अभी ये step को हम पूरी एक बार करते हैं one day एक में ready five six seven step one two three four five six seven eight same हमने जैसे right side किया वैसे हमें left side करना है let's start left side start करने के लिए हमें सबसे पहले left leg से start करेंगे one two three four five six seven eight यहाँ पर हमारे सारे step complete होते हैं और हर step को आपको eight eight count से एक step होता है उसको हमें double double time करना है यानि sixteen count करना है every step को five six five six seven seven one two three four five six seven eight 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 झाल, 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 झाल